Hello and welcome back to my channel my home and kitchen. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान और लजीज रेसिपी बताने जा रही हूँ और ये है फ्राइड चिकन, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्राइड चिकन बनाने के लिए मैंने हाफ़ के जी चिकन लेग पीस लिए हैं और इनको वॉश कर लिया है और उसके बाद इसमें इस तरीके से कट्स लगाने हैं आपने। एक पीस में दो या तीन कट्स आप लगा सकते हैं, जिससे जो भी मसाला हम इसमें यूज करेंगे वो अच्छे से चिकन के अंदर तक चला जाएगा। और इसके बाद मसाले दिखा देती हूँ आपको। तो मैंने इसके लिए एक नींबू का रस लिया है, दो बड़े चम्मच दही, थिक दही होना चाहिए, और दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, और कॉर्नफ्लोर एक बड़ा चम्मच, बेसन एक बड़ा चम्मच, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच सॉल्ट लिया है। और फूड कलर इसमें से यूज़ करूँगी मैं दो तीन पिंच। तो चलिए मैरिनेट कर लेते हैं चिकन को। तो सबसे पहले मैंने इसमें जूस डाल दिया है लेमन का, और उसके बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है और इसे हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे, साथ ही सॉल्ट भी डाल दूँगी। तो इन तीन चीज़ों का मैरिनेशन हमें पहले करना है और इसके बाद बाकी मसाले ऐड करने हैं। दही डाल दिया है। और बाकी सूखे मसाले डाल देंगे। कॉर्नफ्लावर और बेसन भी साथ ही ऐड कर रही हूँ मैं। और अच्छी तरीके से इसे हाथ से मिक्स करना है। ये देखिए, फूड कलर भी ऐड कर दिया है मैंने इसी में। इसे दही के साथ थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए ताकि इसका कलर आ जाए। और इसके बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए, हाथ से अच्छे से मिक्स कर लें इसे, सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाने चाहिए। तो जो मसाला है मैं उसको अच्छी तरीके से चिकन पीसेस के ऊपर लगा करके इनको अलग से रखती जा रही हूँ।
नहीं तो बाउल में छोड़ देंगे तो मसाला बाउल में ही रह जाता है और इस तरीके से हम मसाला लगाकर छोड़ देंगे तो अच्छे से इनके अंदर फ्लेवर भी आ जाएगा। प्लस एक एक पीस उठाकर हम इजीली इन्हें फ्राई कर सकते हैं। तरीके से सारे चिकन पीसेस के ऊपर मसाला लगाकर मैं इसे छोड़ दूँगी दस मिनट के लिए और उसके बाद हम फ्राई कर लेंगे इसे ऑयल में। तो मैंने इसमें मसाला थोड़ा ज़्यादा यूज किया है, यानी कि बेसन और कॉर्नफ्लावर थोड़ा ज़्यादा लिया है। मुझे कोटिंग ज़्यादा पसंद है। अगर आप ज़्यादा कोटिंग नहीं चाहते हैं चिकन के ऊपर तो आप जो कॉर्नफ्लावर या बेसन है आधा आधा ले सकते हैं क्वांटिटी में। आधा चम्मच, आधा बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर लीजिए और आधा बड़ा चम्मच बेसन लेना है आपने, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा कोटिंग नहीं चाहते तो। अब मैंने इसे दस मिनट के लिए रख दिया है और उसके बाद फ्राई करेंगे इनको। तो ये दस मिनट हो चुके हैं और अच्छे से इनके अंदर फ्लेवर जा चुका होगा। तो ऑयल गर्म हो चुका था और उसके बाद एक एक पीस मैंने इसमें डाल दिया है। और स्टार्टिंग में ऑयल आपका अच्छे से गर्म होना चाहिए ताकि इसकी कोटिंग इसके ऊपर चिपक जाए। अदरवाइज़ ऑयल अगर पूरा गर्म नहीं होगा तो कोटिंग ऑयल के अंदर ही बिखर जाएगी। तो स्टार्टिंग में आपने ऑयल को अच्छे से गर्म करना है। जब एक साइड से ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो आपने इसे पलट कर दूसरी साइड से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, एक साइड से इसकी कोटिंग पूरी तरीके से इसके ऊपर चिपक गई है। तो लगभग दो से ढाई मिनट आपको एक साइड में लगेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर आपने इसे फ्राई करना है और सेम प्रोसेस आपने दूसरी तरफ से भी करनी है। दो से ढाई मिनट के लिए हाई फ्लेम पर इसे फ्राई कीजिए और उसके बाद आपने फ्लेम को लो कर देना है ताकि चिकन अंदर से अच्छी तरीके से पक जाए। तो एक साइड से इसे दो से ढाई मिनट के लिए फुल फ्लेम पर आपने फ्राई करना है ताकि इसके ऊपर जो कोटिंग है अच्छे से चिकन को पकड़ ले, चिकन के ऊपर चिपक जाए। और सेम प्रोसेस आपने दूसरी साइड से रिपीट करनी है। दो से ढाई मिनट के लिए फुल फ्लेम पर इसे सेकना है क्योंकि तेल का टेम्परेचर अगर कम होगा तो कोटिंग हट जाएगी, तेल में मिक्स हो जाएगी। तो स्टार्टिंग में आपने ध्यान रखना है कि फुल फ्लेम रखनी है और उसके बाद जब दोनों तरफ से इसकी कोटिंग अच्छे से चिपक जाए चिकन के साथ। उसके बाद आपने फ्लेम को लो करना है या लो टू मीडियम आप इसे फ्राई कर सकते हैं ताकि चिकन अंदर से भी अच्छी तरीके से पक जाए। तो आपको इसे आठ से नौ मिनट के लिए पकाना है। इसके बाद पलटते रहें बीच बीच में ताकि इसकी जो कोटिंग जले ना, और गैस फ्लेम को आपने स्लो रखना है ताकि अंदर से भी अच्छे से सिक जाए। तो इसे पलट पलट कर आपने सेकना है। और ये देखिए चिकन लेग पीसेस फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए बोन्स ने जो मीट है उसको छोड़ दिया है, इससे पता चल रहा है कि हमारे चिकन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो मैंने सारे चिकन पीसेस निकाल लिए हैं एक टिश्यू पेपर पर, जिससे कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए इसमें से। और इसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो आप इसे सैलेड के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर हरे धनिया पुदीने की दही वाली जो चटनी होती है उसके साथ बहुत अच्छा टेस्ट आता है इनका।
साथ में आप रुमाली रोटी भी लगा सकते हैं इसके साथ में, तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे घर पर बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और जैसा मार्केट में आपको फ्राइड चिकन मिलता है वैसा ही टेस्ट का चिकन आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें और कमेंट्स बॉक्स में लिखकर बताएं कि आपका फ्राइड चिकन कैसा बना है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें और आप इसे शेयर भी कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे जब भी मैं अपने चैनल पर नए वीडियोज़ अपलोड करूँगी आपको अपडेट मिलता रहेगा। Thanks for watching.